तो दोस्तो आप अच्छी बात यह है कि आप मुझे इंस्ट्रिग्रेम पर भी फॉलो कर सकते हैं नवश्कार दोस्तो आपका फिर से स्वागत है मेरे इस चैनल पे जिसका नाम है स्टेडी लवर्स की पार्शला तो दोस्तो आज की वीडियो में हम पड़ेंगे ओटलो बाई विलियम शेक्सपियर दोस्तो यह एक ट्रेजडी है जिसे लिखा था विलियम शेक्सिपियर ने ट्रेजडी का मतलब होता है एक सीरियस प्ले जिसमें end में किसी की death होती है और specially tragedies में main किरदारों की ही death होती है यानि कहानी के hero की या फिर protagonist की और थले एक बहुत ही success play है और हमारे Bollywood में इस पे एक movie भी बन चुकी है ओमकारा करके और इस film में अजे देवगन करीना कपूर, विवेक और और सैफ अली खान है जैसा कि हम सब जानते हैं कि William Shakespeare की prejudice भी कमाल होती थी और comedies भी और ये play जिंदगी का आईना होते थे, वो सब आगे पता चलेगा जब हम play पढ़ेंगे दोस्तो आप ज़्यादा time ला वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं आज के हमरी वीडियो और hello by William Shakespeare, let's begin दोस्तो प्ले को शुरू करने से पहले हम main characters की चर्चा कर लेते हैं जिससे हमको play आराम से समझ भी आएगा आपको characters की नाम थोड़े अजीब लगेंगे, लेकिन समझ में आ जाएंगे तो शुरू करते हैं, सबसे पहले हम बात करेंगे कहानी के नायक याने की hero की ओथेलो, ये एक general है, Venetian military men पूरी कहानी इसी के आसपास घूमती रहती है ये एक हफशी है, हफशी का मतलब समझते हैं न, काला आदमी इसको Desdemona नाम की लड़की से प्यार हो जाता है अब ये Desdemona जो है, ये इस कहानी का दूसरा main character है ये ओथेलो की wife है और एक सांसत की बेटी है इस Desdemona की फादर का नाम है Brabenshio जो शुरू में ओथेलो और Desdemona की शादी के लिए तयार नहीं होता क्योंकि वो सोचता है कि मेरी बेटी क्यों एक हफशी के साथ शादी कर रही है लेकिन बाद में उसे इस शादी को accept करना ही पड़ता है देखे दोस्तों इस कहानी के तीन character हो गए ओथेलो, Desdemona और उसके father ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं अब इस कहानी के villain की बात करते है इयागो की इयागो ओथेलो की military में एक soldier है ओथेलो इस पे बहुत भरोसा करता है लेकिन ये बाद में नमक हरामी कर जाता है इसके साथ में इसका नाम याद रखने हैं ये कहानी का villain है इसके अलावा एक और character है कासियो नाम का ये भी ओथेलो की आर्मी में एक soldier है ये बहुत इमानदार है और ओथेलो इसे बहुत पसंद करता है और ये इस कहानी के main characters की गिंती में हाता है अमेलिया एमेलिया इयागो की wife है यानि की कहानी के villain की wife है और इसी के साथ ये डैस्डी मोना की made servant भी होती है बाद में इसका भी इस play में एक बहुत ही एहम किरदार है एक्चली विलियम शेक्सपियर के सारे plays में हर किसी character का अपना एक वजूद होता है ऐसा नहीं है कोई भी play में जबर्दस्ती कोई character डाल दिया हो इसके अलावा एक और side character याद कर लो मंटनो ये Cyprus नामक जगे का governor है ठीक है अब play शुरू करते हैं इस कहानी की शुरूआत होती है इटली के एक शेहर वैनिश की एक गली से जहां दो जेंटलमेन आपस में बाते कर रहे हैं जेंटलमेन तो क्या है ये दोनों कमीने हैं जिसमें से पहले का नाम है रॉडरेगो जो की एक पैसे वाला आदमी है और दूसरे एक नाम है इयागो यानि की कहानी का विलन अब ये रॉडरेगो जो नॉबलमेन है ये इयागो से कहता है कि तुमने मुझे बेवकू बना है तुमने मुझसे डैस्डी मोना को पटवाने का वादा किया था उस वादे का क्या हुआ इयागो तुमने मुझे ठगा है दैस्डी मोना तो तुमारे जनरल ओठेलो के साथ भाग गई जिसके लिए तुम काम करते हो इयागो तो इयागो गुसे में उससे कहता है कि मैं भी ओठेलो से उतनी ही नफरत करता हूँ जितनी की तुम क्योंकि उस ओठेलो के बच्चे ने मुझे अपना लेटेनेंट बनाने की बज़ाय उस कल के लंडे कासियो को अपना लेटेनेंट बना दिया जिसे लेटेनेंट का एल भी नहीं मालू थोड़ा सा भी एक्सपिरियंस नहीं है उसे उस पत का अभी थोड़ी देर शांती रखो मुझे कुछ सोचने दो थोड़ी देर बाद इयागो रॉडरेगो से बोलता है कि मुझे एक आइडिया है अपन दोनों चलते हैं डेस्डी मोना के फादर के पास वो दोनों ब्राबेंटियों के पास जाते हैं डेस्डी मोना का फादर है उसके घर के बाएर चिला करके बोलते हैं वो दोनों बोलते हैं कि तुमारी बेटी जो है वो ओथेलों के साथ भाग गई है चाहो तो अपने घर में देख लो अब ब्राबेंटियों अपने बेटी को पूरे घर में डूड़ता है जब वो उसे नहीं मिलती तो वो गुस्य में लाल पिला और उपर से वो सांसा ठहरा यानि कि सिनेट का सदस्य है अब वो आगे क्या करेगा ये तो देखा जाएगा अब ये इयागो है ये बहुत चालू आदमी है ये ओथेलों के पास जाता है और जाके उसको बोलता है कि हुजूर्ड डेश्डिमोना के बाप को पता चल गया है कि आप उसकी बेटी लेके भागे हो वो किसी भी समय आपके पास आता ही होगा लेकिन ओथेलों को कोई चिंता नहीं है ओथेलों बोलता है प्यार किया चूरी थोड़ी की है जरूर इसने मेरी बेटी पे कोई काला जादू किया और उसको बहकाया अब यहाँ पर ड्यूक भी चालाक वो कहता है कि कोई और होता तो सजादेजित है लेकिन यह ओथेलों है अपनी आर्मी का जनरल है इसको अपना पक्ष रखने का मौका देना चाहिए अब आथेलों ड्यूक को बोलता है कि मैंने डेस्टिमोना पे कोई काला जादू नहीं किया हुजूर वो मुझ own करती है मैं उससे प्रेम करता हूँ तो मैंने गलत क्या किया यह बताओ और जहां तक काले जादू की बात है मैंने कोई काला पारी रक्षा के लिए ओथेलो का रहना जरूरी है और डेस्डिमोना भी इसी का सपोर्ट कर रही है तो इसी के पक्ष में फैसला सुना देते हैं तो ड्यूक उनके पक्ष में फैसला सुना देता है और ओथेलो और डेस्डिमोना की शादी को लीगल कर देता है अब डेस्डि मना का लेकर के साइप्रस के लिए रवाना हो जाता है उनके साथ इयागो और रोडरीगो भी है यहाँ पे इयागो जो है वो अभी भी रोडरीगो की दिलासा दे रहा है कि तुम टैंक्शन मत लो डैस्डी मोना को मैं पटवा कर दूँगा और ओथेलो से अपना बदला भी ल मैं अंदाजा लगा रहा हूं कि वो इस तूफान को नहीं जेल पाएंगे अब दोस्तों इस कहानी में एंट्री होती है कासियो की यह कासियो जो है यह ओथेलो की आर्मी में एक सोलजर है जिसको कुछी टाइम पहले ओथेलो ने लेटिनेंट बना दिया है मतलब इसका प्र प्रॉब्लम नहीं है कि यह मेरी बीवी डैस डिमोना के साथ हसी मजाग करता है कोई प्रॉब्लम नहीं है अब जब सबको पता चलता है ओथेलो की सेना को और ओथेलो को पता चलता है कि तुर्क जो है वो समुद्र के अंदर ही खतम हो गया है मतलब अब कोई हमको खत्रा न अब ओथेलो कासियो को इतना बोल करके डेस्ट्रिमोना के साथ कमरे में सोने चला जाता है अब इयागो के दिमाग में प्लानिंग चल रही है वो सोच रहा है कि कुछ ना कुछ ऐसा जरूर करूँगा जिससे मैं ओथेलो से बदला ले सकूँ अब दोस्तों मैं आपको एक बा जाए कासियो को अपना लेफ्टेनेंट बना दिया जिसको इस लेफ्टेनेंट पद का थोड़ा सा भी एक्सपिरियंस नहीं है ऐसा समझता है यह यागो और दूसरा कारण यह है कि यह यागो सोचता है कि मेरी बीवी एमेलिया जो है इसके ओथेलो के साथ कुछ संबंद है तो यह दो कारण है जिसकी वज़े से यागो इस ओथेलो पे इतना गुस्सा है अब जब रात में ओथेलो अपनी बीवी दैसजी मोना नई नवेली दुलहन है उसकी साथ में कमरे में सोने चला जाता है तो यागो सोचता है कि कासियो को कैसे ना कैसे करके मैं शराब पिला देता हूँ प्लानिंग कर रहा है बहुत तकड़ी अब आगे यह क्या करता है कासियो को शराब तो पिलाई दी अब वो उसको मॉन्टानो के साथ जो गवर्नर है मॉन्टानो उसके साथ लड़वा देता है यह दोनों को उकसाता है भड़काता है और दोनों को आपस में पुरा होता है तो उसे दिखता है कुछ आवासτη सुनाई देती है कि बाहर कुछ लड़ाई-बड़ई हो रही है तो जब वो बाहर जाता है कि कासियो ने शराब पिकरके घुरदंग मचा रखा है वो मॉन्टानो के साथ लड़ रहा है तो वो कासियो को डाटता है कि मैंने अब दोस्तो इयागो जो चाहता था वो तो हो गया लेकिन इयागो की बहुत तगड़ी प्लानिंग है यहां पर वो डैस्डिमोना के पास जाता है वो डैस्डिमोना से कहता है कि तुम्हें मालूम है ओथेलो जो है उसने कासियों का पद छीन लिया है उसे जो लेटिनेंट प पद छीन लिया जाए वो डैस्डिमोना से कहता है कि तुम आथेलो को समझाओ कि कासियों के साथ ऐसा ना करें उसे वापस लेटिनेंट बना दे कासियों एक बहुत ही अच्छा आदमी है तो डैस्डिमोना सोसती है कि यह आगो बात तो सही कर रहा है यह कासियों जो है यह म माफ कर देता है और वापस से उसे लेटिनेंट बना देता है लेकिन एक बात समझ में नहीं आई यागो ने पहले इतनी प्लानिंग करके उसको शराब पिला के कासियों को इतना ड्रामा करके उससे लेटिनेंट पद छिनवाया और बाद में ओथेलो की बीवी डेस्जिमोन वो ओथेलो को बढ़काएगा कि डेस्जिमोना कासियों के साथ मिल करके उसको धोका दे रही है वो धीरे धीरे बार बार ओथेलो को यही बात बोल बोलके ओथेलो के दिमाग में शक का बीज बो रहा है कि हुजूर ये कासियों जो है आपकी बीवी के साथ कुछ ज़्याद आदमी है तुम ऐसी बकवास की बातें मत किया करो मेरे सामने बार बार अब दोस्तों इयागो तो अपना काम करी रहा है वो ओथेलों के दिमाग में धीरे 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 शक्का बीज बूरा है अब इयागो ने एक दिन यहाँ पर बहुत गहरी चाल खेली कैसे मैं बताता हूँ अब देखो इयागो की जो बीवी थी एमिलिया मैंने कहा था एक छोटा सा रूल इसका इसकी जो बीवी है एमिलिया इसकी पत्री जो है ये डैस्डी मोना के लिए काम करती है यानि कि उसकी मेड सर्वेंट है अब इयागो ने एमिलिया को कहा कि तुम डैस्डी मोना का जो वो रुमाल है, वो मुझे लाके दो, मुझे उस रुमाल से काम है, तो एमिलिया पूछती है क्यों, तो वो बोलता है क्यों क्यों क्या मत पूछो, मुझे बस लाके दो, अब दोस्तों ये रुमाल जो है, इयागो को उसकी बीवी लाके तो दे देती है, लेकिन ये जो रुमा रुमाल है ये डेस्डी मोना को ओथेलो ने दिया था ये डेस्डी मोना के पास ओथेलो के प्यार की निशानी है अब इयागो ने अपनी पत्नी एमिलिया से बोल करके वो रुमाल मंगवा तो लिया अपने पास में अब वो इस रुमाल का करेगा क्या इयागो बड़े चुप अगर तुम्हारे पास डेस्डी मोना की बेवफाई का कोई सबूत है तो लाके दिखाओ मुझे तो इयागो उससे बोलता है कि हुजूर आप बड़े भूले हैं आपको ये बात नहीं पता कि मैंने कासियों को बहुत बार देखा है अपने रूम में सोते हुए कि वो डेस्ड करने के लिए ओधिलो डेस्डी मोना के रूम में गया और जा करके डेस्डी मोना से अपने रूमाल मंगा कि मुझे वो रूमाल दो जो मैंने तुमें दिया था डेस्डी मोना ने बहुत वो रूमाल ढूंडा लेकिन उसे मिला नहीं अब वो गुसे में लाल पिला अब ओध अप्से में कहता है कि इयागो मैंने तुब इसी वक्त लेटनेंट बना दिया जाओ जाकर उस गद्दर कासियो को मार दो मैं तुम्हें तीन दिन दिता हूँ जाके मार दो तो दोस्तों अभी भी यागो का पेट नहीं भिरा वो अभी भी ओ्तैलो को बढ़काई जा रहा है वो केरा है हुजूर मैं तो कासी को संबाल लूँगा लेकिन डैस्ट्री मोना का क्या उसने भी तो आप के साथ दुखा किया है वो उसको कहता है कि हुजूर मैं तो ये भी जानता हूँ कि वो दोनों अपस में सो भी चुके हैं अब आप सोस सकते हैं कि ओथेल का गुसा इस वक्त कहां पे होगा साथवे आसमान पे होगा यागो यहाँ पे सब के साथ खेल खेल रहा है सबके साथ गेम खेल रहा है वो ओथेलो को भढ़का रहा डेस्डी मोना के खिलाफ यहाँ पे उसको कासियो को मारने की खुली छूट मिली गई अब कौन बचा रॉडरीगो इसको यह अलगी गोली दे रहा है उसको बोल रहा है कि तु चिंता मत कर मैं डेस्डी मोना का कुछ नहीं होने दूँ का मैंने पूरा प्लान तयार कर लिया है तू तो ऐसा कर मुझे रात को मिल अपन दोना मिलकर कासियो को मारते हैं अब दोस्तो उस रात इयागो ने कासियो को मारने का पूरा प्लान तयार कर लिया था कि जब कासियो अपनी गल्फरेंट बियांगा के घर से बाहर आएगा तो रोडरीगो उस पर हमला करेगा, अटेक करेगा तो यागो के कहने पर रोडरीगो ने वैसा ही किया उस पर अटेक किया लेकिन यहाँ पे कासियो ने रोडरीगो को गायल कर दिया जब वो इयागो से help मांग रहा था तो इयागो ने उसको भी मार दिया यहाँ पे उसके चिलाने की आवाज आ ऊठेलो ने सुनी तो आठेलो ने सोचा कि इयागो ने कासियो को मार दिया तो यह बास सोच करके आठेलो बड़ा खुश हुआ कि कितना loyal है यागो वो ही है मेरा अपना अब यहाँ पे ओथेलों को क्या मालू कि यागो ने जिसको मारा है वो रोर्जरीगो है और वो भी इसलिए मारा है ताकि उसका सच बाहर ना आ सके अब ओथेलों ने सोचा कि कासियों का तो हो गया काम तमाम अब ड़स्जी मोना की भारी उसने भी तो मुझे दोका दिया अब ओथेलों ड़स्जी मोना के कमरे में गया उसको मारने के लिए जहां वो सो रही थी पहले तो उसने उसको बड़े प्यार से देखा फिर बाद में एक टक्या उठाया और उसके मुझे रखके उसे मार दिया अब इतने में एमिलिया वहाँ पे आ गई जो की ईयागो की पत्नी थी वो ये बताने आई थी कि रोजरी को मर चुका है तो इसने इतने में देखा कि डेस्डिमोना को ओथेलो ने मार दिया है ओथेलो ने तकिया लेकर के डेस्डिमोना को मार दिया है तो वो देख करके चिला ही जिससे सारे के सारे वहाँ पे इकठे हो गए तब एमिलिया ने ओथेलो से पूछा कि आपने डेस्डिमोना को क्यों मारा हुजूर तब ओथेलो ने एमिलिया को डेस्टी मोना की बेवफाई के बारे में बताया कि किस तरह से इसने कासियों के साथ संबंद मनाये थे और इसलिए मैंने डेस्टी मोना को मार दिया एमिलिया बोलती है नहीं हुजूर आपने बहुत बड़ी गलती की वो ओथेलो को सारी सच्चाई बताती है वो कहती है कि किस तरह से इयागो जो मेरा हस्पेंट है जिसकी आपने सुनी उसने रुमाल जो है बड़ी चालाकी से कासियों के रूम में रखवाया था उसने मुझे वो डेस्डिमोना का रुमाल चोरी करने के लिए कहा था हुजूर तो ओथेलो के तो पैरों के नीचे से जमीन किसके जाती है उसको बड़ा अफसोस होता है कि ये उसने क्या कर दिया इतने में वहाँ पर इयागो आता है तो ओथेलो उसपे अटैक करता है हमला करता है तो वो अपनी बीवी एमिलिया को बीच में ला देता है जिससे वो मर जाती है और इयागो भाग जाता है तो इस कहानी की एंडिंग कुछ इस तरह से होती है कि Othello को अपने किये पे बहुत पस्तावा होता है वो तलवार से खुद को भी मार लेता है और इस कहानी की ट्रेजिक एंडिंग होती है और दोस्तों जहां तक बात है कहानी के विलन इयागो की तो उसे भी पकड़ लिया जाता है और एग्जेक्यूट कर दिया जाता है उसे मार दिया जाता है इस कहानी में Othello ने शक के बिना पर अपनी बीवी डेस्ट्रिमोना गो मार दिया तो दोस्तों ये थी आज की हमारी ट्रेजरी Othello बाई विलियम शेक्सपियर तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही मुलाकत होगी आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद